Hello friends, welcome back to my channel visual art history Mahi S. Friends, सौ कलाकारों की श्रृंखला में आपका स्वागत है। सौ कलाकारों की श्रृंखला में आज हम बात करेंगे समकालीन कलाकार anjudodiya के बारे में। anjudodiya एक जानी मानी समकालीन कलाकार रही हैं और आप वेल नोन आर्टिस्ट के बारे में जानते होंगे atuldodiya। ये atuldodiya की पत्नी हैं। atuldodiya और anjudodiya दोनों लोग भारतीय Contemporeryartist के जाने माने कलाकार हैं। इनकी कलाकृतियाँ अमूर्तवादी हैं। बिल्कुल ही इनकी कलाकृतियों में आप एब्स्ट्रैक्ट इज्म देख सकते हैं। anjudodiya का जन्म सन 1964 में mumbai में हुआ था। वो वहीं पे रहती हैं और वहीं पे काम करती हैं। anjudodiya के बैकग्राउंड में, ये anjudodiya हैं, इनके बैकग्राउंड में आप पिक्चर देख सकते हैं। इनके पिक्चर में एक भूतत्व होता है जो कि, जो हमारे एक कहते हैं कि भूतकाल में जो एक थिंकिंग होती है उसको उन्होंने लेके चला और आंतरिक जीवन और बाहरी वास्तविकता के बीच संघर्ष का पता लगाने के लिए वह स्वचित्र रूप का उपयोग करती हैं। कलाकार भारतीय स्रोतों से फ्रेंच माध्यमिक टेपेस्ट्री से कलाकार काम करती हैं। अखबार की तस्वीरों के रूप में विविध रूप में ऐतिहासिक स्रोतों पर तथा नया एक आयाम प्रदान करती हैं ये अपनी कलाकृतियों के माध्यम से। इनकी कलाकृतियों में एक अलग ही थिंकिंग है। इनके विषय जो होते हैं नाटकीय तीव्रता लिए और उनके निर्माण के सूक्ष्मता के बीच होते हैं। अतुल, atuldodiya की पत्नी anjudodiya। अब हम उनके लाइफ के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, उसके बाद उनके चित्रों की एनालिसिस करेंगे। anjudodiya जो थी वो बेसिकली mumbai से बिलोंग करती थी। mumbai में ही जन्मी, महाराष्ट्र में। Sir J J school of art से उन्होंने 1986 में अपना कला का डिप्लोमा हासिल किया था। इनके जो पति हैं वो atuldodiya हैं, जिनको आप अच्छे से जानते होंगे। भारतीय समकालीन कलाकार के ग्रुप में इनका काफ़ी नाम है। anjudodiya ने विद्रोह, भूतत्व के कार्य, आंतरिक जीवन और बाहरी वास्तविकता के बीच संघर्ष का पता लगाने के लिए स्वचित्र रूपों का उपयोग किया था। कलाकार भारतीय स्रोतों से फ्रेंच माध्यमिक टेपेस्ट्री और अखबार की तस्वीरों के रूप में विविध रूप में ऐतिहासिक स्रोतों पर एक नया आयाम प्रदान किया था। उनके चित्र विपरीत हैं, जो एक वे विषय हैं नाटकीय तीव्रता और उनके निर्माण की सूक्ष्मताओं के बीच बनाते हैं। उनकी एक प्रदर्शनी थी ब्रीथिंग ऑन मिरर, जो कि इन्होंने लास्ट ईयर लगाई थी टू, 2020 में। इनके कुछ आर्ट वर्क है, देख सकते हैं। How to be a brave, red wind, dance of the pink, Rehearsal for a drowning, pillow bearer 2020, how far is it, bird man, Shiva by the sea, violet ribbon twenty two thousand ten, re re renovation two two thousand four, the tree की city, next nest, feeling glass, falling glass. तो इस तरीके से इनके कुछ चित्र हैं। काफ़ी इनके चित्र चित्र तो बहुत मिले, चित्र मैं आपको शो करूँगी, पर इनके बारे में, इनकी लाइफ के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं शो किया हुआ है कहीं पर भी। तो इनके बारे में इतना ही, इनके जब चित्रों को हम देखेंगे तो इनके बारे में हम ज़्यादा समझ सकते हैं कि इनके लाइफ का और इनकी कलाकृतियों का हम ज़्यादा एक अंडरस्टैंडिंग जो होता है वो हम समझ सकेंगे। तो अंडू, anjudodiya के कुछ क्वेश्चंस कैसे आते हैं पहले हम वो देख लेते हैं, फिर चित्रों की एनालिसिस करेंगे। तो मैंने इसमें कुछ क्वेश्चंस बनाए हैं। anjudodiya के पति क्या थे? तो पहले एक राइट आंसर is a, एक कलाकार थे, राइट आंसर। इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है अंडू, anjudodiya के बारे में। anjudodiya के कार्यों में क्या दिखाई देता है? यथार्थवादिता, घनवाद, अमूर्तवादिता, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर सी हो जाएगा, अमूर्तवादी। ओके, anjudodiya कहाँ की कलाकार, यहाँ पर कहाँ हो जाएगा, कहाँ की कलाकार हैं, कहाँ पर रह के ये काम कर रही हैं। इनकी लाइफ के बारे में जब मैंने बताया तो mumbai में, mumbai में जन्मी और mumbai में पली बढ़ी anjudodiya काम भी कर रही हैं। anjudodiya ने कला की शिक्षा कहाँ से ली थी? इन्होंने, anjudodiya ने कला की शिक्षा J J school of art से ली थी। Right answer is C. निम्न में से सत्य तथा असत्य बताइए। ए, anjudodiya की पुत्री का नाम virrajdodiya है। बी, और वो एक कलाकार हैं। तो इसका आंसर आपको बताना है। ए, ए सत्य है पर बी गलत है। ए और बी दोनों सत्य है। ए बी दोनों असत्य है और बी सत्य है पर ए गलत है। तो ये दोनों जो स्टेटमेंट है, anjudodiya की पत्नी एक पुत्री एक कलाकार हैं और virrajdodiya उनका नाम है। ये भी ए, एक कलाकार के रूप में ही प्रसिद्धि पा रही हैं। तो इनके बारे में ये जो क्वेश्चन ऑप्शन हो जाएगा ए और बी दोनों सत्य है, right answer is B. Next question, किस कलाकार ने अपने कार्यों में भूत प्रेत को भगाने वाले संवाद को चित्रित किया है? तो यहाँ पर ऑप्शन में है atuldodiya, anjudodiya, virrajdodiya या इनमें से कोई नहीं। तो Anju Dodiya is the right answer. इन्होंने अपने चित्रों में, अगर हम चित्रों की जब एनालिसिस करेंगे तो आप इनको देखेंगे कि इनके चित्रों में एक तरह से जैसे जो हॉरर मूवीज़ होती हैं वैसा इन्होंने चित्रण किया है। कुछ उस तरीके से कुछ भूत प्रेत के संवादों को, कुछ किस उनके जो चित्र होते थे ऑयल मीडियम में मोस्टली नहीं बने, ज़्यादातर इनके में pastel, water colour, charcoal, soft pastel on paper, यही सारे टेक्निक इन्होंने यूज़ किया है। Aquarelle, fusion at pastel, pastel वगैरह यूज़ करके इन्होंने लाइट एंड डार्क में अपने कलाकृतियों को बनाया है और कलाकृतियों में भूत जैसे संवादों का इन्होंने प्रेजेंट किया है। कहीं पे एक नारी है, उसके पेट से भाला चुभते हुए दिखाया है, तो कहीं पे एक नारी को एक बड़े से टब में डूबते हुए दिखाया है, तो कहीं पे एक नारी को इन्होंने किसी चीज़ में फंसा हुआ, उलझा हुआ दिखाया है और कहीं नारी और पुरुष का संवाद भी है। तो जब हम चित्रों का डिस्प्ले करेंगे तो हम देखेंगे कहीं पे एक नारी को बिल्कुल उलझे हुए पोज़ में दिखाया है, जो कि नॉटेड पोज़ एक इनका चित्र है, उसमें हम देख सकते हैं। इस तरीके से इनके चित्रों को जब हम देखते हैं तो काफ़ी उलझा हुआ चित्र है। इनके चित्रों में एक वो खुद भी अपने कलाकृतियों को जब बनाती थी तो मिरर को रख के खुद को उसमें बनाती थी। कुछ दिनों के बाद जब ये चीज़ उन्होंने छोड़ी तो ये स्व को कुछ अखबारों के चित्रों से उन्होंने लेकर चित्रों को बनाना शुरू किया और एक अखबार वाले ही प्रिंट वाला ही शो करने का इन्होंने पूरी तरह से कोशिश किया। इन्होंने dry pastel, water colour, charcoal, ये सब सारी चीज़ों को लेकर इन्होंने अपनी कलाकृतियों को चित्रित किया है। इनके कुछ स्टडी फॉर अ सेल्फ, इन्होंने खुद को सेल्फ करके खुद से ही सीखा है इन्होंने। इन्होंने जो मीडियम था इनका एक्रेलिक ऑन कैनवस भी था, कभी-कभी बनाती थी ये, जिसमें लैंडस्केप वाला पुट भी इनका हम देख सकते हैं। लेकिन मोस्टली इनके कलाकृतियों में हम water colour on paper, pastel और यही सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेवेंथ नंबर का। इनमें से कौन सी कृति अंजू डोडिया की नहीं है? How to be a brave, a red wind, dance of the pink, crimson cave. तो राइट आंसर इज डी नहीं है। क्रिम्सन केव जो है वो atuldodiya की है। Right answer is D. D जो है वो atuldodiya की है, इनकी पति की है। ठीक है, atuldodiya की क्रिम्सन केव है। और how to be a brave, a red wind, dance of the pink. तो आप अगर कलाकृतियों का उसमें इंग्लिश में दिया हुआ है तो इंग्लिश में ही याद करना चाहिए, क्योंकि डांस ऑफ द पिंक इसका हिंदी कन्वर्ट करने में वो मीनिंग ख़त्म हो जाती है। ठीक है, तो how to be a brave, a red wind, dance of the pink, ये अंजू डोडिया की है और इसमें जो क्रिम्सन केव है ये atuldodiya की पेंटिंग है।
How far is it किसकी कृति है? यहाँ पर अपर्णा कौर, अंजुम सिंह, अंजू डोडिया, अर्पिता सिंह हैं, तो ये अंजू डोडिया की है। Right answer is C, how far is it. Okay, ये पिक्चर भी हम देखेंगे इनका। ब्रीथिंग ऑन मिरर नामक प्रदर्शनी किसकी है? ये प्रदर्शनी भी अंजू डोडिया ने लगाई थी। पिलो बेयरर नामक कृति अंजू डोडिया ने कब बनाई थी? पिलो बेयरर नामक कृति इनकी 2020 में बनी थी। ठीक है, तो कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो कि कलाकारों की कलाकृतियों के बारे में आता है, तो हम इसकी कलाकृतियों के बारे में पढ़ेंगे। अब हम उनकी कलाकृतियों को देख के उनके बारे में, खुद उनकी लाइफ के, उनकी थिंकिंग के बारे में और उनकी टेक्निक को भी समझ लेंगे कि अंजू डोडिया किस प्रकार का काम करती थी। हम कलाकार की कलाकृतियों के बारे में जब हम देखते हैं, उनके काम से उनका, जब हम उनके व्यक्तित्व का एक सामंजस्य बनाते हैं, उनको हम देखते हैं, तो हम उनके बारे में पूरी तरह से रिकॉल करने में एक आ, याद करने में बहुत ही सही होता है। तो मैं कलाकृतियों के कला कलाकारों के कलाकृतियों को शो करती हूँ और उस पर एक एनालिसिस करती हूँ जो कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। अब हम बात करेंगे उनकी कुछ पेंटिंग्स के बारे में, जो कि मैंने काफ़ी क्वांटिटी में अच्छा लिया है, मुझे जहाँ तक मिला है मैंने लिया है। ये है अंजू डोडिया की, जो कि हमने बात किया था एग्जॉटिक लेके, जो कि इनकी भूत प्रेत वाली चीज़ों को लेके बनाने का एक माध्यम था, वो इनका एक ये चित्र है जिसका टाइटल है how to be a brave in picture. ये है इनका two thousand six twenty six का पिक्चर है ये, और ये नवंबर two thousand two thousand sixteen का ये पिक्चर है, how to be a brave, ये इनका एक टाइटल है। अब हम इस कलाकृति को देख के अंजू डोडिया की फीलिंग्स समझते हैं कि एक नारी आकृति को अंजू डोडिया ने कैसे पीछे एक भूत जैसा चित्र बनाया है और उसमें एक लेडी को एक पेंसिल से ही लिए हुए उसको ब्रेव, ब्रेवरी के हिसाब से दिखाने का प्रयास किया है और उन्होंने इसका टाइटल दिया है how to be a brave. ठीक है, तो इस तरीके से अगर आप समझते हैं तो उनकी कलाकृतियों को, उनकी पेंटिंग को याद करने में आपको ज़्यादा टफ नहीं पड़ेगा। ठीक है, नेक्स्ट पिक्चर देखते हैं अंजू डोडिया का। अंजू डोडिया टाइटल है इसका rehearsal for drawing 2016, medium acrylic and gouache. ये है acrylic on and gouache on book pages, size 16 by 21 centimetre, जो कि इंच में होगा 3.3, 6.3, 8.3 इंचेस का। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। ये है अंजू डोडिया का चित्र। अंजू डोडिया का ये चित्र है जो कि इसका नाम है, इसका टाइटल हम देख सकते हैं। इसका टाइटल है ट्रांस, ट्रांस 2016। मीडियम है एक्वारेल फ्यूज़न एट पेस्टल, ठीक है। इस तरीके से वाटर कलर, चारकोल और सॉफ्ट पेस्टल ऑन पेपर इन्होंने बनाया है। इसका साइज़ है 185, 185 बाई 114 सेंटीमीटर, ठीक है। तो साइज़ भी आपको समझ में आ जाएगी, जिसका इंचेस में 72 बाई 44 इंचेस होता है। इस कलाकृति में anjudodiya ने फ्यूज़न एट पेस्टल और water colour, charcoal and soft pastel on paper use किया हुआ है। सॉफ्ट पेस्टल है, वाटर कलर है, चारकोल है। इसका टाइटल जो है इनका ट्रांस, ठीक है, ट्रांस करके इनका टाइटल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक मशाल जलते हुए दिखाया है और एक किसी के हाथों में लिए हुए ये चारकोल से इन्होंने ये पेंटिंग किया हुआ है। फिर इसमें कहीं-कहीं इन्होंने ड्राई पेस्टल, कहीं-कहीं वाटर कलर का हम पुट बिल्कुल अच्छे से देख सकते हैं anjudodiya की पेंटिंग्स में। एक पेंसिल है जो कि इसके हाथों में ऐसे हैंग हो रही है। तो इस तरीके से ट्रेंस नामक ये पिक्चर है anjudodiya की। अब हम नेक्स्ट पिक्चर देखेंगे anjudodiya की, जो कि 2008 में इन्होंने बनाया था, नॉटेड पोज। एक लेडी का फिगर है जिसको नॉट करते हुए पोज में दिखाया है, जिस जैसे हम एक गांठ लगाते हैं वैसा पोज इन्होंने, तो नॉटेड पोज इसका टाइटल रखा है, नॉटेड पोज, ठीक है। 2008 मीडियम हम बता देते हैं इसका मीडियम है इसका water colour and charcoal on paper. आप ये देख सकते हैं कैसे वाटर कलर, चारकोल, चारकोल से इन्होंने ब्लैकिश जो आउटलाइनिंग है ये चारकोल से किया है, वाटर कलर है और पेपर पे इन्होंने काम किया है, जिसकी साइज़ है 146 बाई 113 सेंटीमीटर, इंचेस में 57 बाई 44 इंचेस, ठीक है। नेक्स्ट, सॉरी, नेक्स्ट पिक्चर है जिसका टाइटल है how to be a brave. यहाँ पर वही वाला ब्रेव वाला सीरीज़ है जिसमें उन्होंने एक लेडी के फिगर को एक एनिमल से फाइट करते हुए दिखाया है और ऊपर कुछ छोटे-छोटे फेसेस बनाए हैं और इसको इन्होंने बनाया है how to be a brave. इसका भी माध्यम है pastel, water colour, charcoal, soft pastel on paper, ठीक है। Water colour, pastel, soft pastel on paper इनके इस चित्र में हम देख सकते हैं। नेक्स्ट इनकी चित्र है study for a self. Study for a self इनकी कलाकृति 2000 में बनी थी, 2000 में बनी थी। ये है वाटर कलर, ठीक है, वाटर कलर ऑन पेपर। इसका साइज है 74 बाई 54 सेंटीमीटर, जो कि इंचेस में 29 बाई 21 हो जाएगा।
anjudodiya का एक्रेलिक ऑन कैनवस ये पेंटिंग है, ये थोड़ी डिफरेंट है। एक्रेलिक से इन्होंने कैनवस पे काम किया है। यहाँ पर इन्होंने वर्टिकल थ्रीट बनाया है, वर्टिकल थ्रीट, इसका मीडियम है एक्रेलिक ऑन कैनवस, जो कि साइज़ है 35 बाई 23 इंचेस। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर anjudodiya ने मॉर्नर इन रोज़ प्रिंट, ठीक है, मॉर्नर इन रोज़ प्रिंट 2004 में बनाया है। वाटर कलर ऑन पेपर है ये, साइज़ है 112 बाई 111 सेंटीमीटर की। नेक्स्ट anjudodiya का चित्र है light my fire, light my fire acrylic on mattress, इन्होंने मैट्रेस पे बनाया है। anjudodiya काफ़ी प्रयोगवादी कलाकार रही हैं। मैट्रेस पे इन्होंने एक्रेलिक को पेंट किया है और उसमें एक लेडी को थिंकिंग मोड में बनाया है और उसको कुछ फ्लावर्स लिए हुए ऐसा फील हो रहा है जैसे वो किसी का वेट कर रही है। I hope ये डिनर के टाइम का हो और उसने कुछ, अ, रख रखा हो, किसी का वेट कर रही हो और वो आए और लाइट माई फायर, इस तरीके का उन्होंने थीम यहाँ पर प्रोजेक्ट किया है। तो light my fire acrylic on mattress, mattress पे इन्होंने ये चित्र बनाया है। नेक्स्ट, ये बहुत क्लियर नहीं आया है ये चित्र, बट anjudodiya का 2010 का ये कलर है जो कि सर्च, सर्च करके है, एस यू आर जी, ठीक है, S U R G surge 2010। Medium है water colour charcoal and soft pastel on paper, 45 by 97 inches इसका साइज़ है। यहाँ पर भी इन्होंने एक फिगर लिया है और जिसको कई चीज़ों से जूझते हुए, लड़ते हुए बनाया है। हर जगह anjudodiya एक सामाजिक, अ, जो यथार्थता होती है, संघर्ष होता है, वो दिखाने का प्रयास किया है anjudodiya ने, ठीक है। नेक्स्ट anjudodiya का चित्र ये है sleep to arm in repose, ये है 1996 का काम है इनका, वाटर कलर ऑन पेपर है। स्लीप इनका टाइटल है स्लीप टू, ठीक है। वाटर कलर ऑन पेपर ये साफ साफ दिखाई दे रहा है, वाटर कलर ऑन पेपर है, 36 बाई 7, 56 बाई 4, ठीक है। नेक्स्ट चित्र है anjudodiya का self portrait medium, water colour on paper, ठीक है। सेल्फ पोर्ट्रेट है ये उनका, उन्होंने अपने सेल्फ पोर्ट्रेट को मिरर में देखकर बनाया है। कई बार वो खुद कहती हैं कि मैं मिरर का यूज़ करती हूँ अपने सेल्फ पोर्ट्रेट को बनाने के लिए। तो इसका साइज़ है 45 बाई 55, 54 सेंटीमीटर, जो कि वाटर कलर ऑन पेपर है। anjudodiya की अगर माध्यम के बारे में, मीडियम के बारे में पूछता है कि anjudodiya का काम क्या था, बेसिकली वो वाटर कलर यूज़ करती थी, pastel on paper, soft pastel on paper, charcoal use करती थी अपनी कलाकृति। उनकी कलाकृतियाँ थोड़ी सी धुंधली होती थी, डार्कनेस के लिए वो ज़्यादातर चारकोल का यूज़ किया करती थी। तो anjudodiya के कामों को आप समझ सकते हैं, उन्होंने ज़्यादातर पेपर वर्क यूज़ किया है, कहीं-कहीं उन्होंने, अ, मैट यूज़ किया है, कहीं कैनवस, कैनवस जब यूज़ किया तो एक्रेलिक कलर को यूज़ किया है। तो उनके मीडियम, उनकी थॉट्स, उनकी कलाकृतियों के बारे में आप समझ ही चुके होंगे लगभग। anjudodiya का नेक्स्ट वर्क है ब्लेसिंग्स, 2003 में बनाया था ये, water colour charcoal and soft pastel on paper. ठीक है, water colour charcoal soft pastel on paper, ये उनका एक जो उनका पसंदीदा माध्यम था वो यही यूज़ करती थी। उनके साइज़ भी बहुत बड़े नहीं होते थे, 45 बाई 42 इंचेस हैं। ठीक है, नेक्स्ट ये है anjudodiya का काम क्लाउड हंटर। क्लाउड हंटर को इन्होंने एक बो एंड एरो लिए हुए दिखाया है, उसको ऊपर एरो को शूट करते हुए दिखाया है ऐसा, और उसके बाद इन्होंने इसका टाइटल दिया है क्लाउड हंटर। क्लाउड हंटर हो जाएगा, इसका जो मीडियम है वो एक्रेलिक ऑन मैट्रेस है। ठीक है, थोड़ा सा ये ब्राइट कलर में इन्होंने बनाया है, जो कि एक्रेलिक यूज़ किया है, इस वजह से ब्राइट कलर्स में इसको हम देख सकते हैं। साइज है 78 बाई 46। नेक्स्ट anjudodiya का नेक्स्ट वर्क है ऑपस। ऑपस करके ओ पी यू एस, देखो यहाँ पे दिखा हुआ है O P U S 2007, medium है water colour on and charcoal on paper, जिसका टाइटल है ऑपस, 2007 में बनाया है। इसका साइज है 215 बाई 141 सेंटीमीटर, 85 बाई 55 इंचेस। ठीक है, ऑपस। नेक्स्ट anjudodiya का चित्र है अनटाइटल है, इसका टाइटल नहीं दिया है इन्होंने। 1999 में बनाया है, 1999 में ये चित्र वाटर कलर से बना है, जिसका साइज है 41 बाई 28 इंचेस। ठीक है, नेक्स्ट ये भी water colour charcoal and soft pastel on paper है, जिसको इन्होंने एक नाम दिया है कर्टन कॉल, कर्टन कॉल। ठीक है, कर्टन कॉल के नाम से इसका टाइम दिया है, टाइटल दिया है anjudodiya ने। Water colour charcoal soft pastel on paper 151 by 100 centimetre, 59 by 39 inches. ठीक है, इसका जो साइज़ है वो है वाटर कलर चारकोल और pastel colour, soft pastel use किया है। यहाँ पर इन्होंने दिया है इसका टाइटल ड्रीमर्स। ड्रीमर्स है 2007 में बनाया है anjudodiya ने। Water colour charcoal and paper and embroidery on mattress इसमें एम्ब्रॉयडरी भी इन्होंने यूज़ किया हुआ है। एक मैट्रेस है, इस पर एम्ब्रॉयडरी भी है, चारकोल भी है, वाटर कलर भी है और पेपर भी है। इसका इन्होंने ड्रीमर्स रखा है नाम, ठीक है। तो इस तरीके से इनके चित्रों को हम समझ सकते हैं। इसका साइज़ है 96 बाई 45 इंचेस। इनके बहुत से काम हैं, बहुत से काम हैं, बहुत ही सुंदर वर्क है। तो इस वजह से मैं काफ़ी इनके काम को लेके आई हूँ, जो कि काफ़ी आपको हेल्पफुल होगा उनके बारे में समझने में और उनके जो कलाकृतियों को याद करने के लिए आपको ये सारे जो टॉपिक्स हैं बहुत ही हेल्पफुल होंगे। anjudodiya के लाइफ के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं कुछ है ऐसा कुछ। उन्होंने, उनकी जो फैमिली थी वो नॉर्मल थी, मिडिल क्लास फैमिली, अच्छी फैमिली से बिलोंग करती थी, mumbai से थी। उनका डेट ऑफ बर्थ 1964 था। उन्होंने जे जे स्कूल ऑफ आर्ट से पढ़ाई की थी। उनके कुछ वर्कशॉप्स थे, कुछ अवार्ड्स थे जो कि मैं बता दूंगी एक बार। और ये anjudodiya के चित्र हैं जो कि काफ़ी सारे वर्क हैं उनके पास। तो ये वर्क है, इसका टाइटल है नेस्ट। इसके सिर पे नेस्ट बना हुआ है जिसमें बीज आपको दिख रही हैं, हनी बीज जैसे होती हैं, मधुमक्खियाँ। तो वो नेस्ट बनाकर उन्होंने इसका टाइटल नेस्ट दिया है। बहुत ही सुंदर वर्क है ये, charcoal water colour on paper है। 175 टू 113 सेंटीमीटर है, जो कि इंचेस में 69 बाई 44 हो जाएगा। इनके कुछ और भी कलाकृतियां हैं जो कि सारे शो नहीं कर सकती मैं, जिसमें the three key city, falling glass, coronation to, मैंने बताया ये सारा। नेक्स्ट पिक्चर देखते हैं इनका, atuldodiya का how far is it. How far is it के बारे में मैंने पूछा, how far is it इस पे लिखा भी हुआ है, how far is dug, how how big, बहुत छोटा सा लिखा हुआ है इसलिए बहुत समझ में नहीं आ रहा है इसमें, ठीक है। तो ये है इनका, इसका जो मीडियम है ये भी है mixed media on handmade paper. Size है इसका 166 बाई 30, 130। anjudodiya जिनको हम इस तरीके से देख सकते हैं। अब anjudodiya का नेक्स्ट वर्क देखते हैं, रेड वाइन, रेड विंड। 2020 में ये बना है, इसका मैंने क्वेश्चन भी बनाया था, रेड विंड किसका चित्र है, जो कि anjudodiya का है और कब बना था, 2020 में इन्होंने बनाया है, 2020 में। ये इनका न्यू वर्क है। इनके कलाकार कल, कलाकृतियों में आप कलर्स को इनबिल्ड होते देख सकते हैं, कलर्स कैसे इनकी कलाकृतियों में और भी अच्छे से दिखना शुरू हो जाते हैं, ये इनकी कलाकृतियों में हम देख सकते हैं। Charcoal water colour fabric collage on padded board, इस तरीके का इनका काम है। ये पैडेड बोर्ड पे इन्होंने कोलाज किया हुआ है, वाटर कलर किया है, फैब्रिक कोलाज है। कुछ फैब्रिक को इन्होंने यूज़ किया है। यहाँ पर जो रेड कलर है इसको ब्राइटनेस प्रदान करने के लिए ये फैब्रिक को यहाँ पर यूज़ किया है। तो फैब्रिक का इन्होंने कोलाज बनाया है, वाटर कलर चारकोल, चारकोल से इन्होंने इस चित्र का डेप्थनेस दिखाने का प्रयास किया है। इसका टाइटल है रेड विंड। ओके, इसकी साइज़ है 16 inches by 26, 27 inches. Okay, next इनके पिक्चर देखते हैं। anjudodiya का ये चित्र है जिसका पिलो बियरर, मैंने क्वेश्चन जो बनाया था उसमें ये पियर, पिलो बियरर दिखाया है। इसमें एक लेडी को दिखाया है, एक गर्ल है जो कि पिलो लिए हुए इसने दिखाया है। Pillow bearer, water colour, charcoal and soft pastel on paper. बहुत ही सुंदर वर्क, चारकोल, वाटर कलर और सॉफ्ट पेस्टल यूज़ करके इन्होंने बहुत ही सुंदर चित्र बनाए हैं। इनके चित्रों में अमूर्तता है, एक अलग सा संवाद दिखता है जो कि आज के मॉडर्न कलाकारों में हम देख सकते हैं। इनकी साइज़ है 51 by 16 inches, 51 by 22 inches. Okay, next anjudodiya के हम फैमिली को एक बार देख लेते हैं। anjudodiya अपने पति और अपनी पुत्री के साथ, जो कि अंजू, अतुल और viraaj dodiya. आप एक तरह से anjudodiya की पूरी फिल्म फैमिली को आप समझ सकते हैं, उनकी कलाकृतियों के बारे में, उनके बारे में समझ सकते हैं और उन्होंने कहाँ कहाँ कार्य किया, ये सारी चीज़ें हम समझ चुके हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। कुछ इनके ऑनर्स हैं जो कि 2007 में जी अस्तित्व अवार्ड इन्हें मिला था, प्रेजेंटेड बाय अर्चना ट्रस्ट सबो जी टीवी के द्वारा दिया गया था। इंडो अमेरिकन सोसाइटी द्वारा यंग अचीव अचीवर अवार्ड इनको 2001 में मिला था। 2000 में nominated for the Stevie of prize of contemporary art दिया गया था। 1999 में हारमोनी अवार्ड इनको presented by Reliance industry Mumbai के द्वारा दिया गया था। और 1998 में nominated for Sotheby's prize for contemporary art. तो इस तरीके से इनके जो अवार्ड्स हैं, सेरेमनीज़ हैं, इनको बहुत सारे अवार्ड और भी मिले थे जो कि छोटे होंगे इससे, तो कुछ जो सेलेक्टेड इनके अवार्ड्स हैं उसका मैंने बता दिया। तो ये है अतुल anjudodiya की, atuldodiya की फैमिली, anjudodiya की कलाकृतियाँ, anjudodiya के बारे में, उनकी कलाकृतियों के बारे में हमने अच्छे से एनालिसिस कर लिया। I hope आप anjudodiya को अच्छे से समझ चुके होंगे। आपको ये वीडियो कैसी लगी? मैंने काफ़ी रिसर्च किया है, काफ़ी मेहनत किया है इस वीडियो के लिए, जो कि मटेरियल कहीं नहीं मिलता है तो काफ़ी सर्च करना पड़ता है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी, लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिए कि आपको ये न्यू आर्टिस्ट जो चीज़ आपने कहीं पढ़ी ना हो वो चीज़ आपको मिलती है तो आपको कैसा लगता है। वैसे मेरे चैनल पे बहुत लोगों ने कमेंट किया, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मैं कुछ आप लोगों को नया दे पा रही हूँ। ये चीज़ मुझे बहुत ही प्राउड फील कराती है। तो आप लोग के एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। और खुद लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching my video and keep watching, keep learning. Bye bye.